हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम 21 दिसंबर को हुए ctet 2021 paper 2 के हिन्दी के फुल 30 क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों, आपके स्टार्टिंग के 15 क्वेश्चंस आपके गद्यांश और पद्यांश से पूछे जाते हैं। तो ये आपका फर्स्ट पैसेज गिवन है, तो आप इसे आराम से पढ़ लीजिएगा और स्वयं आंसर निकालने का प्रयास कीजिएगा। मैं आपके क्वेश्चंस रीड कर रही हूँ और उनके आंसर्स आपको बता रही हूँ। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था, अप्रत्याशित का संधि विच्छेद होगा। तो वो आपका फर्स्ट का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, आ प्लस प्रत्याशित। वैसे इसका पूर्ण संधि विच्छेद आ प्लस प्रति प्लस आशा प्लस इत होगा, लेकिन इसमें आपका ऑप्शन आ प्लस प्रत्याशित गिवन है, इसलिए आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। आपका दूसरा क्वेश्चन आया था, खनन का तात्पर्य है। तो आपका दूसरे का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, खोदना। दोस्तों, अगर आपको वीडियोस अच्छे लगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को शेयर भी कर दीजिएगा। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, धूल बढ़ने के अप्रत्याशित कारणों में शामिल नहीं है। तो आपका थर्ड का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, चारागाहों की संख्या में वृद्धि। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, गंधक और सल्फर डाइऑक्साइड की क्या भूमिका बताई गई है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, धूल एकत्रित करना। दोस्तों, ये सारे क्वेश्चंस आपके गद्यांश से पूछे गए थे, तो आप गद्यांश को पढ़िएगा और स्वयं आंसर निकालिएगा। मैं अभी आपके क्वेश्चंस रीड कर रही हूँ और आपको उसके उत्तर बताते चल रही हूँ। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, जैविक शब्द में मूल शब्द और प्रत्यय क्या है। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, जीव प्लस एक। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, धूल के कण वातावरण में लंबे समय तक तैरते हैं, उपर्युक्त वाक्य का प्रकार है। तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सरल। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, तैरते रहते हैं पद क्रिया किस भेद के अंतर्गत आएगा। तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, अकर्मक। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, इनमें से एक भाग में अशुद्धि है उसे पहचानिए। तो आपका एट्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, आज के वर्तमान समय में। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, किसके कण वातावरण में काफ़ी समय तक तैरते रहे हैं। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अमोनिया सल्फाइड। ये आपका दूसरा पैसेज दिया गया था और फिर इससे आपके क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो मैं आपके क्वेश्चंस रीड करूंगी और आपको उसके उत्तर बताते चलूँगी। तो आप आराम से इस पद्यांश को रीड कीजिए और फिर स्वयं भी आंसर निकालने का प्रयास कीजिए। तो आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, कविता किसे संबोधित है। तो आपका टेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, दिए को।
आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, अंधकार में तुम बन जाना सूर्य, सूर्य सा जलते रहना, उक्त पंक्ति में प्रयुक्त अलंकार है। तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, अनुप्रास उपमा। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, किस काम को करने का आग्रह नहीं किया गया है? तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, अंधकार में सूर्य को विश्राम करने देना। आपका थर्टीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, नन्हे नन्हे दीप पद किस कारक में है? तो आपका थर्टीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, संबोधन कारक, एक्सक्लेमेटरी साइन, संबोधन कारक। आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन आया था, अंधियारा और अंधकार शब्द हैं परस्पर। तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, समानार्थी, दोनों का अर्थ सेम है इसलिए आपका ये समानार्थी शब्द है। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, बहुत कठिन चाहे लगता हो, किस काम के लिए ऐसा कहा गया है? तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, कठिनाइयों में भी हंसते रहना। दोस्तों यहाँ पर आपके पद्यांश के क्वेश्चंस खत्म हो जाते हैं। अब आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, सभी भाषाओं में डैश और डैश ध्वनियाँ एक क्रम में सुनियोजित होती हैं। तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, व्यंजनिक कॉमा स्वरीय। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, सभी बच्चे तीन साल से पहले ही अपनी भाषा के डैश तथा डैश से अच्छी तरह से परिचित हो जाते हैं। तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, मूल कॉमा उपतंत्रों। दोस्तों यहाँ कॉमा लगा है वो एरर है, मूल कॉमा उपतंत्रों। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, हिंदी हमारी डैश है। तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, राजभाषा, हिंदी हमारी राजभाषा है। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, पहली कक्षा की अनीता चित्रात्मक किताब के चित्रों को गौर से देखती है और अपने दोस्तों से उसके बारे में बातचीत करती है, अनीता। तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अर्थ के साथ पढ़ रही है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लग रहे हों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है आप चैनल को शेयर ज़रूर करें। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, परीक्षण का अर्थ है ज्ञान क्षमता व डैश का किसी भी विधि से नापना। तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, प्रदर्शन। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, पाठ्य पुस्तक की भाषा ऐसी हो जो, तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बच्चों के दैनिक जीवन से जुड़ी हो। दोस्तों आप इसके अदर ऑप्शंस भी पढ़ लिया करें कि क्यों आपका दूसरा ऑप्शन ही सही है और क्यों आपके अदर ऑप्शंस गलत हैं। आप स्वयं पढ़ेंगे, आपको खुद समझ में आ जाए क्यों आपका दूसरा ऑप्शन सही है। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, प्राथमिक स्तर पर बच्चों के भाषा विकास के लिए सर्वाधिक आवश्यक है, तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, भाषा प्रयोग के सार्थक अवसर। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का एक उद्देश्य है, तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, बच्चों में अपनी बात कहने की उत्सुकता का विकास। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, हिंदी भाषा की कक्षा का एक अनिवार्य सत्य है, तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, बहुभाषिकता। अब इसमें अदर ऑप्शन जैसे दिए गए हैं, अधिक उच्चारणगत त्रुटियां, मानक भाषा का प्रयोग, अधिक त्रुटियां, और फोर्थ दिया है बहुभाषिकता। तो ऑफ कोर्स ऊपर के आपके तीनों ऑप्शंस गलत हो जाएंगे, आपका फोर्थ ऑप्शन ही सही होगा। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, प्राथमिक स्तर के बच्चों की भाषा का आकलन करते समय डैश पर सर्वाधिक ध्यान देना चाहिए, तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, भाषा प्रयोग की क्षमता। आपका ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, रेखा हिंदी में अपनी बात कहते समय घबराहट महसूस करती है, एक भाषा शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे? तो आपका ट्वेंटी सिक्स्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, उसे अपनी भाषा में अपनी बात कहने के लिए कहेंगे। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, यह अवधारणा कि बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ और ज्ञान का निर्माण स्वयं करते हैं, तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, पूर्णतः सत्य है। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था, बच्चों के पढ़ने लिखने में डैश सर्वाधिक सहायक है, तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, बाल साहित्य। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, बच्चों में हकलाने की समस्या होती है, इसका एक संभावित कारण है, तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, आत्मविश्वास का अभाव। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, एक भाषा शिक्षक का अनिवार्य गुण है, तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, शिक्षा शास्त्रीय समझ। तो दोस्तों आज हम लोगों ने ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को हुए CTET 2021 paper 2 के फुल थर्टी क्वेश्चंस हिंदी के कंप्लीट कर लिए हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपको इस चैनल पे cdp के सभी पेपर, आपको ईवीएस के पेपर, आपको हिंदी के पेपर 1, पेपर 2 सभी के सॉल्यूशंस मिलेंगे। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको कंटिन्यू इस चैनल पर वीडियोस मिलते रहेंगे। ट्वेंटी दिसंबर को हुए CTET 2021 paper 2 के हिंदी के फुल 30 क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। दोस्तों आप काफ़ी दिन से मुझे कह रहे थे पेपर टू के हिंदी के क्वेश्चंस भी कराइए। तो दोस्तों, अब मैंने ये सीरीज़ स्टार्ट कर दी है, तो आपको ऐसे ही वीडियोस इस चैनल पर मिलते रहेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन पैसेज वाला दिया गया था, तो आपका पैसेज ये गिवन था, तो आप पैसेज को आराम से पढ़ लीजिएगा। मैं डायरेक्ट आपके क्वेश्चंस और उनके आंसर्स बताते जाऊंगी, आप पैसेज को आराम से पढ़ लीजिएगा। तो दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन इस पैसेज से दिया गया था, निम्नलिखित वाक्यों में से वर्तमान काल का वाक्य चुनिए। तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, वन धरती के जीते जागते स्वर्ग हैं। आपका सेकंड क्वेश्चन दिया गया था, ये सारे क्वेश्चन आपके इसी पैसेज से दिए गए हैं, तो आप आराम से इनके आंसर्स निकाल लीजिएगा। तो आपका सेकंड क्वेश्चन था, धरित्री सृष्टि का आधार है, वाक्य में निहित शब्द सृष्टि का विलोम शब्द है। तो आपका दूसरे का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, प्रलय। क्वेश्चन में शब्द विलोम पूछा गया था, इसलिए आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, प्रलय। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, अनुच्छेद के अनुसार प्रकृति का संतुलन बनाए रखना आवश्यक है ताकि, तो आपका थर्ड का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, धरती को प्रलय के महामेघ से बचाया जा सके। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, जिज्ञासा शब्द का अर्थ है, तो आपका फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, जानने की इच्छा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको डेली ctet के के सॉल्यूशंस आपको मिलते रहेंगे। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, वन धरित्री के जीते जागते स्वर्ग हैं, प्रदर्शन के आधार पर अनुच्छेद की प्रभावशाली वाक्य संरचना पुष्टि करती है। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, वनों से वर्षा और वर्षा से अन्न मिलता है। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, अनुच्छेद से ज्ञात होता है कि प्रकृति ने स्वच्छ, तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, हवा मुक्त हस्त से लुटाई है। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, एक वृक्ष दस पुत्रों के समान मानने की बात किस वाक्य में सटीक है? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, वन संरक्षण द्वारा धरित्री को प्रलय के महामेघ से बचाया जा सकता है। तो आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, गद्यांश से ज्ञात होता है कि मानव की जिज्ञासा बढ़ने का कारण है। तो आपका एट्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, भौतिकवाद का पांव पसारना। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, दिव्य शक्ति के रूप में हम किसे पूजते हैं? तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, जल पवन। दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन आपके इसी पैसेज से पूछे गए थे, तो आप आराम से पैसेज पढ़िए और उसका आंसर निकालिए। मैंने आपके करेक्ट आंसर्स करवा दिए हैं। आपका फिर दूसरा पैसेज दिया गया था जिसमें से आपके क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो मैं आपके क्वेश्चंस पढ़ूंगी और उसके आंसर्स बताते हुए चलूँगी। तो आपका टेंथ क्वेश्चन इस पैसेज से आया था। तो क्वेश्चन दिया गया था, दूजों के जो हाथ पकड़े हाथ उनके कब के छूटे, उक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो आपका टेंथ का ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, श्लेष अलंकार। आप आराम से इस पैसेज को पढ़िएगा और उसके आंसर्स आप निकालिएगा। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, पद्यांश में व्याकरण की दृष्टि से सुंदर शब्द क्या है? तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, विशेषण। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, विश्व गुरु बनने विश्व गुरु बनने हेतु कवि की क्या राय है? तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, आत्मनिर्भरता हेतु परिश्रम करना। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, आत्ममंथन शब्द का अर्थ है? तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, स्वविश्लेषण करना। दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन आपके इसी पैसेज से पूछे गए थे, तो आप आराम से पैसेज को पढ़िएगा और उसके आंसर्स निकालिएगा। आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन आया था, सुंदर भविष्य से कवि का आशय है? तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, आत्मनिर्भर। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, इस कविता का मूल भाव है? तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, आत्मनिर्भर बनना। आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, भाषा डैश है? तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, नियम संचालित व्यवस्था। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं आपके लिए ऐसे ही इस चैनल पर वीडियोस बनाती रहूँगी। आपको अगर वीडियोस अच्छे भी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, एक अध्यापक कुछ क्रियाएं करती या करता है, शिक्षार्थियों को निर्देश है कि इनका अनुसरण करो, उन्हें किसी भी प्रकार से बोलने की मनाही है, इस विधि को किस रूप में जाना जाता है? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, समग्र शारीरिक प्रतिक्रिया। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं दर्ज हैं? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, बाईस भाषाएं। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, एक कक्षा कक्ष में विभिन्न साधनों जैसे दीवार पर कक्षा, पुस्तकालय, श्रव्य दृश्य के द्वारा शिक्षार्थियों को भाषा पर ध्यान देने के अवसर दिए जाते हैं, इसे क्या कहना चाहिए? तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, निवेश समृद्ध परिवेश।
आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, पठन सामग्री को सरसरी दृष्टि से पढ़ने का अर्थ है। तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, सामान्य अर्थ के लिए पढ़ना। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया था, शब्द संपदा का प्रयोग उच्चारण तथा व्याकरण डैश है। तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, रूप उन्मुखी रूप उन्मुखी भाषाई निवेश। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, उत्पादक शब्द संपदा क्या है? तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, वे शब्द जिन्हें हम लेखन तथा वाचन में प्रयोग करते हैं। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, कार्यविधिक ज्ञान शिक्षार्थियों की किसमें सहायता करता है? तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, संप्रेषण में व्याकरण के नियमों को लागू करने में। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, लेखक का कौन सा उपागम लेखन के द्वारा लिखना सीखना को स्पष्ट कर सकता है? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, लेखन लेखन का प्रक्रिया उपागम। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा एक्स्ट्रापोलेटिव किसी के स्थान पर स्वयं को रखना लेखन कार्य है? तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। कल्पना कीजिए कि आप कहानी में एक लड़का हैं, अपने मित्र को पत्र लिखकर अपनी उस यात्रा के अनुभव का वर्णन कीजिए जिसमें अपनी जिसमें आपकी एक अजनबी से मुलाकात हुई थी। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, सामग्रियों में शिक्षा शास्त्र को अंतर्निहित करना है। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, सामग्रियों की शिक्षा शास्त्रीय समझ। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षिका प्रतिदिन निम्नलिखित गतिविधि आयोजित करती है। कक्षा को पाँच के समूह में बांटकर उन्हें समूह में बातचीत के लिए दिन प्रतिदिन के विषय देती है। बाद में प्रत्येक समूह से एक एक विद्यार्थी को लेती है तथा उन्हें पूरी कक्षा के सामने एक समूह के रूप में बातचीत करने के लिए कहती है। वह किसे बढ़ावा देने का प्रयास कर रही है? आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, आधारभूत अंतःवैयक्तिक संप्रेषणात्मक कौशल। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान विद्यार्थियों की प्रगति की मॉनिटरिंग तथा सुधार के लिए तैयार किए गए आकलन है। तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अधिगम के लिए आकलन। दोस्तों आपको इस चैनल पर ऐसे ही वीडियोस मिलते रहेंगे, आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 शास्त्रीय भाषा के अध्ययन को डैश के रूप में अनुमोदित करती है। तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, एक अतिरिक्त विकल्प।
आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षिका अपनी कक्षा में विद्यार्थियों के दो दो के समूह बनाती है और उन्हें वाक्यों वाली एक कहानी देती है। उनमें से एक जोड़े के पास विषम संख्या वाले वाक्य वाक्य एक तीन पाँच छापे हुए तथा अन्य वाक्य खाली हैं। दूसरे, जबकि दूसरे जोड़े को सम संख्या वाले वाक्य दो चार छः तथा विषम संख्या वाले वाक्य खाली हैं। विद्यार्थियों को जोड़े में एक दूसरों को वाक्यों को पढ़कर सुनाना है तथा कहानी को पूरा कर लिखना है। इसमें श्रवण, वाचन, पठन तथा लेखन सम्मिलित है। इस कार्य को किस रूप में जाना जाता है? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, पारस्परिक श्रुतलेख। तो दोस्तों, आज हम लोगों ने ट्वेंटी दिसंबर को हुए C TET twenty twenty one paper two के हिंदी के फुल थर्टी क्वेश्चंस कंप्लीट किए हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को शेयर भी कर दीजिएगा। और आपको ऐसे ही वीडियोस इस चैनल पर डेली आपको मिलते रहेंगे। Thank you for watching the videos.